आज प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी का 64 वा जनम दिन है लेकिन इस उम्र में भी मोदी 14 घंटे काम कर रहे हैं गुजरात की मुख्य मंतरी से अब वो प्रधान मंतरी बन चुके हैं लेकिन उनकी दिन्चर्या में कोई फर्क नहीं आया है देखी कैसे बीते हैं आपके पी-म के 24 घंटे या फिर पहले की तरह ही 20 घंटे काम और 4 घंटे आराम ये है भारत के पंदर में बी-म नरेंदर मोदी का नया पता प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की दिन्चर्या में जो सबसे बड़ा फरकाया है वो है जगय का गुजरात के मुख्य मंतरी की भूमिका में नरेंदर मोदी गांधी नगर के मंतरी मंदली आवास के बंगला नंबर 26 में 13 वर समतक रहे प्रधान मंतरी की भूमिका में नरेंदर मोदी लुट्यंग जोन के RCR रोड के बंगला नंबर 5 में रहते हैं मोदी की आदत है सुबह पांच बजे उड़ते ही चायगा प्याला लेने की उन्हें इस दौरान किताबे पलटना पसंद है मोदी के क्लोस सरकल और कोर्टी में कई ऐसे लोग हैं जो जानते हैं कि मोदी का एमेल सुबह पांच बजे भी आ जाता है यानि बिस्तर से उटने के साथ ही एक बार वो अपने इमेल एकाउंट पर नजर मारते हैं और जरूरी हुआ तो लग यहाँ जवाब भी दे देते हैं घर और काम करने की जगह तो बदल गई है लेकिन मोदी की दिन चर्या में कुछ खास फरक नहीं आया है मोदी गाधी नगर में भी सुबह के पांच बज़े उटते थे और दिल्ली में भी उनकी यही रूटीन है पांच बज़े उटने के बाद प्रधान मंत्री मोदी सुबह की चाय पीते हैं और फिर सरसरी निगाह अपने मीनी कंप्यूटर पर डालते हैं कभी कोई आवश्यक मेल हुआ तो तुरन जवाब भी देते हैं उसके बाद शुरू होता है योग और प्राणायाम का सिल्सिला मोदी की दिन चर्रया का ये वो हिस्ता है जिसे ववाबतार पर मिस नहीं करते घंटे भर योग और प्राणायाम के बाद मोदी कभी कभार मशीनी एक्सिसाईस भी करते हैं मसलना क्रास ब्रेनर का इस्तेमाल सुबह उठने पर मोदी करते हैं योग और ध्यान मोधी भले ही तीन घंटे सोएं लेकिन सुबह सुबह योग, प्राणायाम और ध्यान में वो कोई समझोता नहीं करते सुबह की कसरत के बाद मोधी के नहाने, धोने और नाश्टे का वक्त होता है नरेंद्र मोधी पूरी तरह शाकारी हैं और गुजराती वेंजनों को पसंद करते हैं इसकी बाद वो गुजरात विधान सभा के विदाई सत्र में भी उठा चुके हैं मोधी दिल्ली तो आ गए लेकिन साथ ही अपना रसोया बद्री लाना नहीं भूरे बद्री ही उनके लिए नाश्टा तयार करता है मोधी से पहले जो 14 पीम पीम हाउस में दाखिल हुए वो अपने पूरे परिवार ये परिवार के सर्दसे के साथ दाखिल हुए मोधी साथ आर्चियाद में परिवार नहीं लाए लेकिन वो अकेले भी नहीं आए वो अपने साथ गुजराज से कई चीज़न आए हैं जैसे बद्री नाश्टा करने के दौरान ही मोधी देश और दुनिया की तमाम खबरों पर निगाह डाल लेते हैं खुद कंप्यूटर पर सर्फ तो करते ही हैं उनकी नीजी टीम उनसे संबंधित तमाम खबरों को कमपाइल कर भेज़ देती है उस पर भी निगाह डाल लेते हैं मोधी अखबारों पर निगाह डालने के साथ भी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी का फोन कॉल्स का सिल्सला शुरू हो जाता है प्रधान मंत्री बनने के बाद भी नरेंदर मोदी उन लोगों को फोन कॉल करने से नहीं चकते हैं जिन से उने कोई जानकारी लेनी होती है या फिर सीधा कोई निर्देश देना होता है पून कॉल्स के इन सिलसले को खत्म करने के बाद प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी या तो अपने दफ्तर साउथ ब्लॉक के लिए निकल जाते हैं या फिर सेवन आर्ट सी आर इस तेट आवासी दफ्तर में पहुँच जाते हैं प्रधान मंत्री के दफ्तर पहुँचने से पहले उनका लिजी स्टाफ वहां पहुँच चुका होता है और फिस पहुँचने के साथ ही मोदी महत्वण फाइलों को निप्टाने में लग जाते हैं साथ में रोजानाद दो से तीन महत्वण बैठके भी करते हैं इन बैठकों के दौरान संबंधी तधिकारी उनको आवज तक सूसनाई देते हैं पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन होता है और इस दौरान मोदी खुद जरूरी निर्देश भी देते हैं इन बैठकों के अलावा तमाम अन्यगण मान्य व्यक्तियों से मिलने का सिलसिला जारी रहता है एक दिन में कम से कम 6-8 लोगों से मिलने का समय देते हैं प्रधान मंथरी नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री से मुलाकात का जो दौर था वो जारी रहा प्रधानमंत्री इसके अलावा समाज के दूसरे वर्क के लोगों से भी मुलाकात करते हैं मसलन हाल ही में उन्होंने टेनिस स्टार सानिया मिर्जा और उनकी मा से भी मुलाकात की मोदी सिर्फ बैटकों में ही बिजी नहीं रहते बलकि जनता के साथ समवाद स्थाबित करने की कुशिश भी करते हैं बैटकों और मिलने जुलने के इस सिलसिले के बीच ही मोदी दो पहर का भोजन करते हैं अमूमन देड़ से ढ़ाई के बीच मोदी लंच करते हैं मोधी को लंच अकेले करना पसंद है जहां तक खाने का सवाल है उनका भोजन सरल होता है जर इस नहीं कभी दाल तो कभी सबजी तो कभी कोई सलाद अमूमन भोजन करने का ये वक्त जो है 20 मेंट का होता है उसके बाद एक बार फ़र्टे मोधी काम में जुड़ जाते हैं लंच के बाद उन्हें आराम पसंद नहीं लंच खतम होने के साथ ही एक बार फिर से फाइलों के निप्टारे, संबंदित मंत्रियों और अधिकारियों से मुलाकात का सिलसला जारी रहता है रूटीन के मुताबिक अमूमन प्रधान मंत्री अपने कारयाले से राद पौने 10 के करीब ही निकल पाते हैं और अगर वो अपने आवासिय कारयाले से काम कर रहे हो तो 7RCR से 5RCR जाने का वक्त तकरीबाण राद 10 बजे के करीब ही हो पाता है और जब प्रधान मंत्री राद 10 बजे के करीब 5RCR पहुँच जाते हैं उसके बाद ही उनका नीजी स्टाफ और प्रधान मंत्री काराले के महत पूर्ण अधिकारी अपने घर के लिए रवाना हो पाते हैं। और पर भी मोदी को लोगों को खुद फोन करने की आदत थी और बता और प्रधान मंत्री भी इस रूटीन में कोई फरक नहीं आया है। है आवह बाट के मदे नजर मोदी ने अपने जन्दिन का उसब ना मनाने का निर्देश अपने समर्थकू को दिया। वो भी ट्विट के जरिये ही आया। मोदी अपनी आईटी टीम के सदस्यों से दिन रात चुड़े रहते हैं। यहां तक की विदेश यात्रा के दौरान भी हर महत्पूर्ण मौके पर किस किसम का ट्विट हो इसके बारे में वो दिशा निर्देश देते हैं। मोदी के एक और आदत है। उनके पास आए जयात्र पत्रों का जवाब उनके मिर्देश पर उनका नीजिस साफ से यार करता है। लेकिन उन पत्रों पर मोदी हस्ताक्षर खुद करते हैं। यहां तक कि हाल ही में रक्षा बंधन के मौके पर जब बड़े प्रमाने पर उनके पास पत्र आये थे। उनमें से जयात्र का जवाब उन्होंने दिया साफ में अपने हस्ताक्षर भी किये। मोदी के रूटीन का हिस्ता सुबा और देर शाम को होने वाली वो बैटके भी हैं जो वो अपने चुनिंदा अधिकारियों के साथ करते हैं जिनमें सभी महत्पुर्ण नीतिगत विशयों पर चर्चा होती हैं और जिसमें ये भी तय होता है कि पतोर प्रधान मंत्री मोदी अपने भाशन में किन मुद्दो पर जोर देंगे हलाकि इन तमाम मामलों में आखरी फैसला मोदी का ही होता है लिखा हुआ भाशन जो नहीं पढ़ते देश में तो ठीक विदेश में भी यही सिलसला चल पड़ा है अपने पहले विदेश दोरे में भूटान में जो एक्स् टेमपूर ही देने वाले हैं